हेलो स्टूडेंट्स, नरेशन का ये पार्ट सिक्स है और आज की इस वीडियो में हम लोग इनडायरेक्ट से Direct में चेंज करने का रूल नंबर एट को एक्सप्लेन करेंगे और डिस्कस करेंगे। तो रूल नंबर एट क्या है हम लोग का? चेंजेस ऑफ ऑप्टेटिव Sentence, यानी कि ऑप्टेटिव Sentence को इनडायरेक्ट से Direct में किस तरह से चेंज करेंगे वो हम लोग आज कुछ रूल्स को फॉलो करके देखेंगे। ऑप्टेटिव Sentence मतलब क्या होता है? जिससे हम लोग को विश या डिज़ायर का पता चले, ठीक है। उस Sentence को पढ़ के ऐसा लगे कि उस Sentence में विश किया जा रहा है या डिज़ायर किया जा रहा है, यानी कि इच्छा किया जा रहा है, ठीक है। तो रूल्स क्या क्या है यहाँ पे? रूल नंबर वन के अनुसार जो रिपोर्टिंग वर्ब रहता है उसको हम लोग कर्स, ब्लेस, कर्स मतलब अभिशाप, ब्लेस मतलब आशीर्वाद, प्रे या विश में बदल देंगे। किसको बदलेंगे हम लोग? रिपोर्टिंग वर्ब को बदलेंगे, ठीक है। कैसे, क्या पता, क्या पढ़ के पता चलेगा? जब हम लोग रिपोर्टिंग स्पीच यानी कि Sentence को पढ़ के देखेंगे कि क्या उससे कर्स, ब्लेस, प्रे या विश का एक्सप्रेशन आ रहा है। अगर आ रहा है तो फिर रिपोर्टिंग वर्ब को हम लोग कर्स, ब्लेस या प्रे या विश में चेंज करते जाएंगे। रूल नंबर टू क्या बोल रहा है कि इन्वर्टेड कॉमा जो रहता है रिपोर्टिंग स्पीच के बाद, जो इन्वर्टेड कॉमा उसको हटाकर हम लोग दैट लगा दें, ठीक है। दैट जो है एक लिंकर के रूप में यहाँ पर काम करता है। अब है रूल नंबर थ्री में क्या है, Sentence भले ही फुल स्टॉप से स्टार्ट हो और, अ, Sentence को देख के लगता होगा कि ये जो है ऑप्टेटिव Sentence है, ठीक है, लेकिन जब हम लोग इसको चेंज करते हैं इनडायरेक्ट में, इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो इसको जो है एक तो असर्टिव Sentence में चेंज कर देंगे। उसमें फुल स्टॉप ही रहता है, सिर्फ डिफरेंस यही है कि वो एक असर्टिव Sentence ना कि ऑप्टेटिव, असर्टिव Sentence के रूप में चेंज होगा। असर्टिव का मीनिंग होता है हाँ, हाँ वाचक सें-, अ, जो सेंटेंसेस रहते हैं उसको हम लोग असर्टिव Sentence बोलते हैं, ओके। और असर्टिव में दो तरह का आ जाता है, अफर्मेटिव एंड नेगेटिव। ये हम अपने वीडियो में अपलोड कर चुके हैं, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा, ओके। अब हम लोग थोड़ा सा एग्जाम्पल्स की ओर बढ़ते हैं। तो एग्जाम्पल वन है, she said to me may you live long. ये हम लोग का एग्जाम्पल है, ओके। इसको कैसे चेंज करेंगे? मे you live long, इस Sentence को, इस, अ, स्पीच को पढ़ के क्या पता चल रहा है कि यहाँ पे जो है विश किया जा रहा है, वो विश कर रही है कि तुम जो है, अ, लिव लॉन्ग माने ज़्यादा समय तक, अ, जीवित रहोगे, इस तरह का उसको ब्लेसिंग मिला। तो she wished that I might live long, ठीक है, ये हो गया इसका चेंज।
एग्जाम्पल टू में क्या है हम लोग का, यहाँ पे तो विश का एक्सप्रेशन हो रहा था, तो हम लोग क्या किए, रिपोर्टिंग वर्ब को जो है उसको विश में चेंज कर दिए, क्योंकि Sentence में से विश का, विश का पता चल रहा है। विश यानी कि होता है अपना इच्छा बताना या फिर किसी को ब्लेसिंग करना, इस टाइप का। नेक्स्ट हम लोग का है he said to me may I die, उसने मुझे कहा कि आ, मैं मर जाऊँ, इस टाइप का, ठीक है। तो ये तो अभिशाप है ना, तो इसमें तो कतई विश नहीं, कतई प्रे नहीं लग रहा है, बल्कि ये अभिशाप। तो अभिशाप के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, कर्स। पहले ही हम मीनिंग बता दिए हैं, he cursed that I might die. One point should be noted कि ये Sentence जो है एफर्मेटिव में चेंज हो गया है, असर्टिव में चेंज हो गया, यानी कि ऐसा Sentence है जो कि स्टेटमेंट बताता है। और ऊपर वाला क्या बता रहा था, ऑप्टेटिव Sentence बता रहा था, पहला चेंज। दूसरा चेंज ये है कि कहीं भी कोई भी Sentence अगर मे से स्टार्ट होता है तो उसको हम लोग माई में चेंज कर, माइट में चेंज कर देते हैं। जब भी हम लोग इनडायरेक्ट, Direct से इनडायरेक्ट में ढुकेंगे तब मे से क्या कर देंगे, माइट में चेंज कर देंगे। मे का पास, मे है प्रेजेंट फॉर्म में और उसका पास्ट फॉर्म में आ जाता है हम लोग का माइट। तो अगर सेड है पास्ट में रिपोर्टिंग वर्ब, तो हम लोग का रिपोर्टिंग स्पीच भी पास्ट में होना चाहिए, पहले बता दिए हम, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे माइट हो गया। चलते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री की ओर। They said God save you. ये Sentence पढ़ के क्या पता चल रहा है कि यहाँ पे किसी के लिए प्रार्थना किया जा रहा है कि गॉड तुम्हें सेव करे। तो यहाँ पे दे प्रेड, जो कॉमा है उसको हटा के हम लोग दैट लगा देंगे, गॉड माइट सेव यू, ये हो गया। कोई Sentence अगर मे से स्टार्ट हो या ना हो, वहाँ पे जब भी हम लोग हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे तो उसको जो है मे नहीं यूज़ करेंगे बल्कि माइट का यूज़ करेंगे हम लोग। एग्जाम्पल फोर, क्योंकि माइट ये बताता है कि संभव है, पॉसिबिलिटी बताता है ना कि श्योरिटी बताता है। हम लोग तो किसी को ब्लेसिंग देता है तो पॉसिबिलिटी ही बताएगा ना कि हाँ पॉसिबल है कि तुम गॉड तुम्हें ब्लेस करे, इसलिए हम लोग माइट लगाते हैं, माइट शायद। नेक्स्ट Sentence हम लोग का है I said to her may God forgive you, मैंने उसे कहा कि भगवान तुम्हें माफ़ करे, तो मैंने प्रार्थना किया किसी के लिए, तो I prayed that God might forgive you, यहाँ पे भी माइट लग गया। ओके, माइट इसीलिए लग रहा है क्योंकि बार बार बता दिए संभावना बताता है। अच्छा, और यहाँ पे ये Sentence क्या हो गया, असर्टिव में, और पहले क्या था हम लोग का ऑप्टेटिव वाला Sentence था। अब इसका स्ट्रक्चर कुछ देख लेते हैं, वर्ड ऑर्डर अगर देख ले तो कि आखिर फॉर्म कैसे किया जाएगा इनडायरेक्ट से Direct करते समय। तो सबसे पहले क्या रहता है, एक सब्जेक्ट रहता है, ब्लेस, ये सब क्या है रिपोर्टिंग वर्ब के रूप से यूज होता है as a reporting speech. Reporting speech जो रहेगा उसी हिसाब से रिपोर्टिंग वर्ब का हम लोग यूज करेंगे, प्लस Noun क्लॉज, ये हो गया हम लोग का। एग्जाम्पल्स क्या क्या है, एग्जाम्पल में आ गया ही ब्लेस्ड me that I might live long. ये हम लोग का पहला एग्जाम्पल, ये जो है इस रूल को पूरी तरह से फॉलो कर रहा है। ये रहा ब्लेस, ये रहा दैट और Noun क्लॉज जो है ये हो गया। एग्जाम्पल टू क्या है हम लोग का, she prayed that God might help me, ये हो गया, पूरी तरह से रूल को फॉलो कर रहा है। अब है we wished that we might win the game. इन सभी में माइट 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 लग रहा है क्योंकि पॉसिबिलिटी यानी कि संभावना बता। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का आज के इस वीडियो का नंबर नाइन टॉपिक, रिपोर्टिंग और डायलॉग। ये हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है, डायलॉग। ये हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है। इसका मीनिंग क्या हुआ, कोई अगर व्यक्ति डायलॉग कुछ बोल रहा है यानी कि कुछ बोल रहा है, उसको हम लोग को रिपोर्ट करना है। ओके, डायलॉग हमेशा क्या रहता है, इन्वर्टेड कॉमा जो है इसके बिना ही रहता है, लेकिन फिर भी हम उसको क्या कहते हैं, directspeech. इसके बिना रहेगा डायरेक्ट डायलॉग, बट उसको हम लोग directspeech बोलेंगे। ठीक है, डायलॉग यहाँ पे लिख देते हैं डायलॉग। ओके, अब अगर हमको इसको इनडायरेक्ट में चेंज करना है, जब भी हम लोग इसको इनडायरेक्ट में चेंज कर देते हैं, इसी डायलॉग को जो directspeech में था, इसको अगर हम लोग indirectspeech में चेंज करेंगे तो ये क्या कहलाएगा उस समय, रिपोर्टिंग कहलाएगा उस समय। ओके, जैसे कि एक डायलॉग होता है टीचर एंड स्टूडेंट के बीच। टीचर क्या बोल रहा है, ऐसे ही करके रहता है ना डायलॉग राइटिंग में, ज़्यादातर हम लोग ऐसा ही चीज़ देखते हैं, इसमें इन्वर्टेड कॉमा नहीं रहता है। ठीक है, व्हाट्स योर नेम, ये टीचर बोल रही हैं। ओके, तो ये तो directspeech में है, देख के ही पता चल रहा है कि this sentence is in directspeech, क्योंकि टीचर बोल रहा है, अब स्टूडेंट सुनेगा, है ना, यही ना। तो अगर हम लोग इसका चेंज करने जाए तो the teacher asked the student, question है तो आस्क्ड लगेगा, student what his name was, ये रहा indirectspeech में। और हम लोग जो ये कर रहे हैं इसको indirectspeech में चेंज कर रहे हैं, ये क्या कहलाएगा, रिपोर्टिंग। डायलॉग को जब भी हम लोग इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो वो रिपोर्टिंग कहलाता है हमेशा। अब स्टूडेंट क्या रिप्लाई करता है इसके बदले में, आई एम रोहित तिवारी, ये नाम है एक पार्टिकुलर स्टूडेंट का। ओके, तो इसका अगर हम लोग इनडायरेक्ट में चेंज करने च-, अ, जाए तो the student replied that he was Rohit Tiwari. ये इसका चेंज हो गया। ओके, यहाँ पे क्या कर रहा है स्टूडेंट जो है रिप्लाई कर रहा है, इसलिए रिप्लाई कर रहे हैं। मैम जो है आस्क कर रही है यानी कि पूछ रही है, तो इसलिए यहाँ पे आस्क लिखा हुआ है। यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा नहीं है, तभी भी समझ जाना होगा कि हम लोग को यही रिपोर्टिंग स्पीच कहलाएगा और यही जो है directspeech है, और इसी को हम लोग को इनडायरेक्ट में चेंज करना है। इनडायरेक्ट में जब भी हम लोग चेंज करेंगे तो उस समय आस्क द स्टूडेंट इसी तरह से कुछ ना कुछ टाइप का रहेगा। और हमेशा एक बात पॉइंट याद रखना है कि यहाँ पे जो हमेशा फुल स्टॉप रहेगा, क्वेश्चन मार्क्स, एक्सप्लेनेशन मार्क या ऑब्जेक्टिव Sentence ऐसा कुछ भी फॉलो नहीं करता है। ये रहा पहला डायलॉग। इस डायलॉग को टीचर, स्टूडेंट एवं अन्य कोई व्यक्ति अर्थात यानी कि जो थर्ड पर्सन है उसमें अगर हम लोग करने चाहें तो, जैसे कि एक ही स्पीच है, what is, what is your name, ये पहले टीचर ने कहा, फिर सुना कौन, स्टूडेंट ने सुना, ओके, फिर इसको हम लोग किसी थर्ड पर्सन में जाके बोल देते हैं, ए थर्ड पर्सन। ओके, तो तीनों में अगर हम लोग एक ही Sentence को चेंज करने जाए तो तीनों में अलग-अलग होगा, कुछ ना कुछ डिफरेंट सेंटेंसेस के चेंजेस में आएंगे ही। तो पहला क्या हो जाएगा, I asked the student what his name was, ये टीचर बोलती है, ठीक है, किस अनुसार, पहले स्टेटमेंट के अनुसार। ये जो फर्स्ट स्टेटमेंट है जो कि इंटरोगेटिव में लिखा गया है, इसके अनुसार अगर मैम सोचे यानी कि टीचर सोचे तो वो क्या बोलेंगी, I asked the student what his name was, मैंने पूछा एक स्टूडेंट से कि उसका नेम क्या था। और अगर स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से देखें तो the teacher asked me what my name was, ठीक है, स्टूडेंट क्या ऐसे ही बोलेगा कि टीचर ने मुझसे पूछा कि मेरा नाम क्या था, ठीक है, स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से। अब एक थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन यानी कि कोई तीसरा व्यक्ति, ठीक है, तो ये कैसे बोलेगा, the teacher asked the student what his name was. There is only one statement, क्या है, व्हाट्स योर नेम, जो कि टीचर ने बोला किसको, टू द स्टूडेंट, ओके, और कोई थर्ड पर्सन जो है उस टीचर और स्टूडेंट के कन्वर्सेशन को सुनता है, ठीक है। तो पहला क्या है, teacher, I asked the student what his name was. Teacher अपने हिसाब से सोचती है जो वो क्वेश्चन पूछी है, ठीक है, उसको अगर वो इनडायरेक्ट में चेंज करना चाहे, लेकिन उस समय सब्जेक्ट कौन रहेगा, टीचर, टीचर ही सब्जेक्ट रहेंगी, ठीक है। उस समय वो अगर इनडायरेक्ट को, इसी Sentence को अगर वो इनडायरेक्ट में चेंज करती हैं तो कैसे बोलेगी, I asked the student what his name was, कि मैंने उस स्टूडेंट से पूछा कि उसका नाम क्या था। फिर स्टूडेंट जिस, जिसने जवाब दिया था वो क्या बोलेगा, न टीचर ने मुझसे एक सवाल किया, the teacher asked me what my name was, ठीक है। और एक थर्ड पर्सन भी है जो इन दोनों के डायलॉग को, कन्वर्सेशन को सुन रहे थे, और फिर क्या बोलेंगे वो अपने हिसाब से। इस समय थर्ड पर्सन जो तीसरा पर्सन है वो हो गया हम लोग का मेन जो पर्सपेक्टिव रखने वाला है वो पर्सन। तो the teacher asked the student what his name was. उसी तरह अगर हम लोग नेक्स्ट पेज में इसके रिप्लाई को करने चाहे, रिप्लाई को अगर हम लोग इनडायरेक्ट में चेंज करना चाहे तो कैसे होगा? जो टीचर के कैटेगरी में है उसका कुछ ऐसे आ जाएगा, the student, the student replied that he was Rohit Tiwari. ये हो गया, ये टीचर के हिसाब से टीचर ऐसा सोच रही है कि स्टूडेंट ने मुझे रिप्लाई किया कि वो जो है उसका नाम रोहित तिवारी है। स्टूडेंट कैसे करेगा? स्टूडेंट अगर स्टूडेंट अपने स्टेटमेंट को ही इनडायरेक्ट में चेंज करना चाहे तो कैसे करेगा कि आई रिप्लाइड, कि मैंने रिप्लाई किया, क्योंकि वहाँ पे स्टूडेंट ही रिप्लाई कर रहा था टीचर के क्वेश्चन का, that I was Rohit Tiwari, ये हो गया। और जो थर्ड पर्सन है अगर हम लोग उसके हिसाब से करें, इसी के, इसी रिप्लाई को चेंज करना चाहे इनडायरेक्ट में, तो उनके हिसाब से क्या होगा? द स्टूडेंट, वो तो स्टूडेंट ही जानती है, वो कुछ नहीं जानते थे। Student replied that he was Rohit Tiwari. Okay, ये हो गया हम लोग का narration change from the three perspective. तो जब भी रिपोर्टिंग और डायलॉग हम लोग ये टॉपिक जो पढ़ते हैं, डायलॉग को अगर हम लोग रिपोर्ट करना चाहें तो तीन तरह से रिपोर्ट होता है डायलॉग। एक क्या है जो बोलता है उनके हिसाब से, एक क्या है जो सुन रहा है यानी कि स्टूडेंट उनके हिसाब से, और एक क्या है जो थर्ड पर्सन है उसके हिसाब से डायलॉग जो है रिपोर्ट किया जाता है। रिपोर्ट करना यानी कि हम लोग को, अ, रिपोर्ट करना नहीं होता है कि किसी और को नरेट करना, किसी और को बोलना, दैट वन, ठीक है। अब है ये तो डायलॉग नंबर वन गया, अब डायलॉग नंबर टू आ जाता है। इसमें किसका कन्वर्सेशन है? The conversation between mister Sinha and और एक, अ, व्यक्ति है जो सेकंड वाला है, रोहित एंड राहुल, ठीक है। ये दोनों है डायलॉग के characters, mister Sinha and Rahul and Rohit. क्या बोल रहे हैं ये लोग? I am your friend's father, मैं तुम्हारे फ्रेंड का पिता हूँ, मिस्टर शर्मा बोले। वी आर योर, हम लोग तुम्हारे नेबर्स हैं। ओके, ये हो गया। अब अगर हम लोग इसको रिपोर्टिंग करना चाहिए तो डायरेक्ट में है, ये भी डायरेक्ट में है। ये को-, ये बोले एक स्टेटमेंट और उसके बदले में राहुल और रोहित बोलता है कि वी आर योर नेबर्स, हम लोग आपके जो है पड़ोसी हैं। तो अगर हम लोग इसको इनडायरेक्ट में चेंज करना चाहे, इनडायरेक्ट में अगर करेंगे इसी डायलॉग को, क्योंकि अधिकतर एग्जाम्स में जो है डायलॉग का इनडायरेक्ट वाला ही फॉर्म देता है, डायलॉग राइटिंग को बोलता है कि इनडायरेक्ट में चेंज कीजिए, अब इजी वाला नहीं दिया जाता है। तो mister Sinha told Rahul and Rohit that he was their friend's father, हो गया फ्रेंड्स फादर। तो ये जो हम लोग कर रहे हैं ये क्या है, रिपोर्ट कर रहा है, रिपोर्टिंग हो रहा है बाय अस। कोई डायलॉग जो है दो जन के बीच में कन्वर्सेशन हो गया और हम लोग को क्या करना है, उसको Narration change करना है। Narration change करना है यानी कि रिपोर्टिंग में चेंज करना, जो कि इनडायरेक्ट में चेंज करना भी कहलाता है, ठीक है। तो ये रहा। अगर दूसरा स्टेटमेंट है, कौन बोल रहा है ये, सबसे पहले तो राहुल एंड रोहित, तो जो सब्जेक्ट है वो कौन आ जाएगा, वो राहुल एंड रोहित आ जाएगा। Said that they were his neighbour, okay neighbours, ये हो गया। यहाँ पे कौन था सब्जेक्ट, मिस्टर सिन्हा, और ऑब्जेक्ट कौन था, राहुल एंड रोहित। यहाँ पे कौन है सब्जेक्ट, राहुल एंड रोहित, और ऑब्जेक्ट कौन है, मिस्टर सिन्हा, जो कि यहाँ पे हम लोग यूटिलाइज किए हैं, his neighbours. His यानी कि कौन, मिस्टर सिन्हा, ओके। ये दोनों स्टेटमेंट तो हो गया कि इन दोनों Direct Sentence का हम लोग ये दो ठो इनडायरेक्ट फॉर्म जो है लेकर आए। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में क्या पढ़ेंगे कि डायलॉग का जो रिपोर्टिंग तीन तरह से की जाना चाहिए। पहले तो फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और जो थर्ड पर्सन के हिसाब से। तो जो डायलॉग है, अभी जो हम लोग डायलॉग नंबर टू देखे, उसका रिपोर्टिंग हम लोग किए, इनडायरेक्ट में रिपोर्टिंग जैसे करना था हम लोग कर लिए हैं। अब इसका जो है तीन तरह से रिपोर्टिंग करेंगे, बाय थ्री टाइप्स, ओके। पहला क्या, मिस्टर सिन्हा, यानी कि मिस्टर सिन्हा के हिसाब से जो दोनों स्टेटमेंट था जो कि डायरेक्ट में था वो कैसे चेंज होगा। तो मिस्टर सिन्हा कैसे बोलेगा, I told Rahul and Rohit that I was their friend's father. Mister Sinha जो पहला वाला स्टेटमेंट था वैसे ही बोलेंगे कि I told Rahul and Rohit that I was their friend's father. और अगर हम इसी को राहुल एंड रोहित के पर्सपेक्टिव से ले, अगर वो अपने हिसाब से बोलेगा इस स्टेटमेंट को, तो mister Sinha told us that he was our friend's father. ये हो गया राहुल एंड रोहित के पर्सपेक्टिव से रिपोर्टिंग किया हुआ, जो कि directspeech में उस समय था, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं एक थर्ड पर्सन, कोई एक तीसरा व्यक्ति अगर इसी डायलॉग को रिपोर्टिंग करना चाहे यानी कि इनडायरेक्ट में बदलना चाहे तो क्या हो जाएगा, मिस्टर सिन्हा टोल्ड किसको, Rahul and Rohit that he was their friend's father. ये हो गया according to a third person. Third person के पर्सपेक्टिव से indirectspeech में जो कि रिपोर्ट करना है वो हो गया। यहाँ पे हम लोग थ्री टाइप्स बोले हैं, तो पहला जो बोल रहा है स्पीकर, दूसरा जो सुन रहा है, और तीसरा जो कोई थर्ड पर्सन है वो जो इन दोनों के डायलॉग को सुन के कन्वर्ट करना है या फिर इनडायरेक्ट में चेंज करने की कोशिश कर रहा है। ये तो फर्स्ट स्टेटमेंट था। और रिप्लाई में क्या दिया था राहुल एंड रोहित ने कि they told me that they were my neighbours, यही रिप्लाई हुआ था। तो अगर हम इसको अगर हम मिस्टर सिन्हा के हिसाब से ले, उनके पर्सपेक्टिव से ले, तो ऐसा ही कुछ होगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट है हम लोग का according to Rahul and Rohit, वो क्या बोलेगा, वी टोल्ड हिम, कि हम लोगों ने उन्हें कहा, क्या कहा उन लोगों ने, that we were his neighbours. ठीक है, सिर्फ क्या करना है यहाँ पे सब्जेक्ट जो है राहुल एंड रोहित रहेगा, तो वो लोग एक साथ मिलके क्या बोलेगा, वी। और थर्ड पर्सपेक्ट, पर्सन के पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो यहाँ पे तो Rahul and Rohit said that they were his neighbours. ठीक है, पहला वाला स्टेटमेंट जो है मिस्टर सिन्हा बोले थे, दूसरा वाला कौन बोला है, राहुल एंड रोहित, यानी कि ये रिप्लाई में था और ये पहला वाला था, तो इसको हम लोग मिस्टर सिन्हा के हिसाब से पहले चेंज किए, राहुल एंड रोहित के हिसाब से और थर्ड पर्सन के हिसाब से। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आप लोगों को, आ, मेरा जो नरेशन का कंटेंट है आज का बहुत ही अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.